हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू नम्स रेसिपी आज मैं बना रही हूं एक करी तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं हम इस रेसिपी को इसके लिए मैंने यह तीन बौल्ड एग लिया हुआ है एक चोपड अनिया लिया है मैंने दू ट्माटर गरेवी लिया है और लेशून अद्रक को मैंने कद्दू कस कर लिया है और इसमें मैंने यह तेज च्णमच पत्ता लिया है दो ख़डा मसला हम ले रहे हैं और एक छोटा तुकड़ा दाल चीनी का और दो लॉंग लिया है मैंने और ये चक्रफुल एक छोटा सुसका तुकड़ा और जीरा मसाले में लिया है मेर्च धन्या हलदी नमक और दो चम्माच गरम मसाला कि अच्छट नगे करो कि अंदर तक अच्छ से पके और जब ग्रेवी में में डाले इसको तो फिर अंदर तक ग्रेवी समय लगे इसमें मैंने स Titans Oh Di और मिला किमिलाली दा लिया है मैंने आप चाहे तो मिला है नहीं तो फिर नहीं मिला है इसको हम फ्राइ करेंगे ब्राउन होने तक फ्राइ करेंगे हम इसको याद रखे इसको बहुत हाई फ्लेम में नहीं फ्राइ करेंगे नहीं तो फिर यह जलने लगेगा और अच्छे से फ्राइ नहीं होग तो इसी तरह से सभी एक को हम फ्राइ कर लेंगे कि यह देखिए मैं ने इस तरह से फ्राइ कर लिया है सभी एक को अब इसमें उसी पैन में उसी तेल में बचा वाला तेल जो है उसके बाद मैं कद्दू कस किया हुआ अद्रक लहशुन डालूंगी प्यास डालेंगे हम इसमें थोड़ा सा इसको फ्राइ करेंगे एक मिनट के लिए और एक मिनट फ्राइ करने के बाद हम इसमें मसाले डालेंगे यह दिखिए मैं इसमें डालूंगी एक चमच धनिया पॉडर वन फोर्थ डालूंगी हल्दी पॉडर और वन फोर्थ चिली पॉडर यह चिली थोड़ा तीक है इसलिए मैं इसमें कम डाल रहे हूं आप चाहे तो अपने टेस्ट की हिसाब से घटा बढ़ा सकते हैं इसको फिर इसमें डालेंगे हम टामाटर प्योरी जो मैंने पीस लिया था इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे और इसको इतने देर तक पकाएंगे कि यह तेल ना छोड़ने लगे लगभग चार-पांच मिर तक हम इसको पकाएंगे आप देख सकते हैं यह थोड़ा थोड़ा ते अभी मैं इसमें डाल दूँगी नमक नमक आप अपने टेस्ट की साब से डालिए भीच बीच में हम चम्मा चलाते रहेंगे ताकि मसाले जलेना और मैं आधा गरम मसाला अभी डाल रही हूं और आधा मैं बाद में डालूंगी तो मैं इसमें अभी आधा गरम मसाला डाल द पकाने से उसका टेस्ट काफी अच्छा रहता है मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके इसको मैं थोड़ा एक-दो मिनट के लिए मैं इसको और पकाऊंगी यह देखिए इस तरह से मसाले ताकि और अच्छे से पक जाए अब ग्रैवी के लिए मैं इसमे एक ग्लास पानी डाल रही हूं आप अपने हिसाप से इसमें पानी घृता बढ़ा सकते हैं अगर आपको राइस में खाना है तो फिर यह देखिए मैं इसमें अभी गरमममसाला गया तो मैं आधा गरमममसाला इसमें और डाल दी जब उबाल आने लगे तब आप इसमें डालिए एक को राइस के साथ खाना है तो आप ग्रेवी बढ़ा सकते हैं और नहीं तो फिर आप और कम कर सकते हैं तो यह देखिए एक काफी अच्छे से पग गया है यह कंप्लेटली पग गया है तो इसमें हम धनिया के साथ तो आप भी बनाएए एक करी और अपने कमेंट्स कमेंट बॉक्स पर डालिए और प्लीज प्लीज सब्सक्राइब मैं वीडियो और थैंक्स फो वाचिंग मैं वीडियो बबाई बाई